का जो मुसल्मान है हो कह रहा है जो महुदी का यार यानी के थजार थे पाकिस्तान के लिए शेह बिं kitty था गदार है वह एजिप्ट Uhकortal प्लिये अब आप किसी से दोस्टिन कर पएगे क्यों हम इसे के साहूं है कि चाइना को इस किते में इंगेज की लिए इंडिया को यूज किया रहा है एंडिया को भूए बच्चा तो नहीं है अब ये तो वही बात उगए डिमोकरणी का मतलवील ओफ गौड नहीं चलेगा toujours उफ आपने क्या किया डिमाक्रसी के थूरू विल ओफ पीप्ल कर दिया है आपने रूप डिमाक्रसी का लिया है लेकिन सबके सबको मुसल्मान बना दिया और कैसा मुसल्मान बना है यानि अपनी आइटिंटिटी बरबाद पर तो इरिया से वर्ल्ड पॉलिटिक्स में अपने इस एरिया वाले रिजिनल पॉलिटिक्स में घीच रखा था क्योंकि आपका वर्ल्ड वियू कश्मीर से शुरू होता है कश्मीर पर खत्व है आपको उसके आगे कुछ पता नहीं हैं थोड़ा सा और अगर आप बढ़ेंगे तो अलम इस्लाम आलम इसलाम 56 मुमालिक शप्पन मुमालिक बती है इससे ज्यादा आपको कुछ पता है 56 मुमालिक के लिए आपने हम ये सुनते थे कि जो इंडिया है अपना डिफेंस सिस्टम अपने वैपन्स वो ज्यादा तर खरीडता है यूएस से रशिया से फ्रांस से लेकिन अब खबर ये आ रही है कि रशियन प्रेजिडंट ने ये स्टेटमेंट दिया कि उसे उन्हें ब्रामोस चाहिए जो के वो अगेंस यूज करना चाहते हैं इसके उपर हम बात करेंगे क्या कहना चाहेंगे साथ इतनी तेरी से इंडिया ने अपने डिफेंस सिस्टम को बेहतरी की तरफ ना तिर्फ लेकर गया है और रशिया जैसा कंट्री ब्रामोस लेना चाह रहा है इंडिया से क्या कहेंगे इसक from import based to export based ya export oriented मेराने की कोशिश की थी, उसमें हमने कई country के साथ मतलब पहले जब मिल्कार से वसेनर रीजीम जिसमें यह था कि जब आप उस group के member नहीं होते वसेनर Group के यह मेंरे के खर श कोई और is का नाम होते हैं तो आप Just जोइंट पॉड़क्शन ऑफ मिजाइल पांच सो किलोमेटर से ज्यादा कर नहीं कर सकते तो ऐसे समय में रशिया हमारे साथ आया और रशिया ने मिलकर के हमारे साथ ब्रह्मोज मिसाइल की कोई जॉइंट प्रॉड़क्शन रिसार्च इंड डेवलप्मेंट सुपरसॉनिक म ब्रह्मोज जो वर्ड़ है वो दो इस अपॉट्मेंट व तो वर्ड्स मतब दो शब्दों को मिलकर बना हुआ वर्ड यह ब्रह्मापुत्ता नदी हमारे हां साम में बहती है उनको उसका ब्रह है और ऑसकावा नदी जो की रश्या में बहती है मॉस्कों में जिसके अधाप एले जो रशियन यूक्रेइन वार में जो मिसाइल यूज़ कर रहे थे वह ता पी एट हंड़ेट अब वो उसकी जगह चाहते हैं कि यह ब्रहमोस मिसाइल पुतिन चाहते हैं कि हम वो यूज़ करें उसकी प्रिसीजन ज्यादा है चुकि यह जॉइंट डेवलप में जॉइं तो यूरोप पर यूज़ होंगे तो जैसे जब हम कोई भी हत्यार पाकिस्तान को बेचता है तो हम यह कंडिशन उसमें यह देखना चाहते हैं कि क्या वो हमारे उपर यूज़ हो रहे हैं अगर आप वो विपन पाकिस्तान को बेचते हैं जो हमारे उपर यूज़ होना जो है तालिबान का कि आप पाकिस्ताने जो जो यह जा ना या तीका बयान कि आपने आपकर सोच में लिया तो आपके वह आलत करें गे आप समझ नहीं सकते तो वह आप आपको सोचना पड़े हैं कि कैसे तुटरिक्र record है अदरवाइस तो लेट सी आउ तिंग्स अनफोल्ड और ब्रमोस एक बड़ी जवर्दस मिसाहिल है प्रिसाइस है जो रशियन जो मिलिटरी आर्डवेर है उसकी एक एक क्रिटिसीज़ हमेशा से रही है कि दिया डिया डिया गुड बट प्रिसीजन उनकी थोड़ी सीना में बड़ देगे तो अब बरमोस के साथ वो नहीं है तो इस इस आउ इस ताइम पे इंडिया का क्या इंपोर्टेंस है और आने वाले टाइम में अगर ब्रमोस वो रशिया को देते हैं लेट्स पोज तो क्या कंडिशन होगी क्या ये कहा जाएगा क्या इस तरीके से यूज कर सकते क्या आप कहेंगे इसके उपर देखें मेरा माना यह है कि ठीक है अब कई बार आपको रियल पॉलिटी का सामना करना पड़ता है जो रशिया कर रहा है यूक्रेन में हम उससे प्रिंसिपली सपोर्ट नहीं करते हैं जबर्द कि आपने एक सौवरीन कंट्री का टेरिट सायर बहुत बड़ा था वो बहुत विद्वान थे लेकिन उनका जो राजा था घननन धनन वह बड़ा ही मकार आदमी था उसमें वह सखाली अपना इंज्वाई करना लाइफ के मजे करना और उसको प्रजापे ध्यानने देना यह उसकी फित्रत थी तो जब चानक के तक्ष नीकि ऐलेksandra को जिसको आप सिकंदर कहते हैं उसको हम रोक सके कि वो भारत माता की भूमी को गंदर ना कर सके हमने चले आयो तुम उसको अपने मयद राक्षजन को भो लगता करते हैं उसमें दम है और नहीं हुआ क्योंकि मात्र आक्षिस ने कहा कि मैं जानता हूं कि यह गलत है मगर मैं मगद की राज सिंगासन से बंदा हूं हमारी मुश्किल यह है कि हमें गलत का भी साथ देना पड़ेगा वही भारत के साथ हो रहा है कि हमें पता है कि रशिया इस डूइंग रॉंग अब व लगों को अपनी मैंचिस्मों की च्वी को कायम रखनाचा लुए कि हमने गो मुर्ण सार हमने हमने इस से पहले यह देखा है कि पाकिस्तान और इंडिया की अगर बात की जाएं तो यह कहा जाता था जह जो एपना यहां पे पावर रखने के लिए इस एरिये में अपनी पावर चुनो स्टेट में असला बेचने के लिए यहां पे कनफ्लिक्स बनाए हुए हैं लेकिन अब तो इंडिया अपना जो डिफेंस सिस्टम है वो आलमोस हुद क्रियेट कर रहा है अपने वेपन सुद बना रहा है तो क्या कहेंगे अभी भी यह जो हमें बताया जाता था कि यह गोरों ने लड़ाई डाली है अपना असलाह बेचने के लिए गोरे अपना पावर इस एरिये में रखने के लिए यह साब कर रहे हैं तो अब यह सतम होती नजर आ रही है मैरा तो उन प्रम ज्यानी लोगों से यह प्रश्ण होगा जिनको बता था कि गोरे असलाहा बेचने के लिए यह सब कर रहे हैं तो आपने असलाहा खरिदा क्यों जब आपको यह बात पता दी आप नहीं खरिदे गोरे फेल हो जाते गोरे अगर यह चोड़ दे गोरे फेल हो यार यह यह तो बड़ी अजीब बात कि 1947 बनने के बाद सीधा आप अमेरिकन का में आपने उनके साथ ट्रीटिया साइन करी कम्यूनिसम के अगेंस्ट में और लड़ाई लड़ी इंडिया के अगेंस्ट में आपका कम्यूनिसम से कोई दुश्मनी नहीं था आपका इंट्र सारे इंट्रेस्ट साइलोज में नहीं होते हैं कि मेरा इंट्रेस्ट जो है वो शोईप के इंट्रेस्ट से एकदम मैच निखाएगा सामने वाले का इंट्रेस्ट मेरे से नहीं होगा सारे इंट्रेस्ट में डाइगर आप बनाए एक जीरो ऐसे बनाए एक जीरो ऐसे तो अगर आप overlap of interest है तो अपनी सारी जो कमिया हैं उनके उपर डाल दें कि ये बदमाज थे हम तो शरीफ लोग हैं हमने तो कुछ किया ही नहीं अगर आप शरीफ लोग थे आप विपन नहीं कहिते हैं आप विपन बोल देते हैं कि हमें नहीं बनाना है आपने nuclear विपन क्यों फिर उनसे पूछिए जो लोग ये कह रहे हैं कि ये यूरोप ने करवाया है और यूरोप और वेस्टरन पावर चाती थी कि कश्मीर या दूसरे जो डिस्प्यूट है इंदोस्तान पाकिसान के बीच बने रहे हैं तो नुक्लियर विपन तो उन्हों नहीं दिया था आपक लगा है फिर अब्दुल साहब जाकर कि उसके स्मगलिंग करने लगे एरान को तो फिर लीबिया को तो सबको वो नुक्लियर विपन बानने लगे ये भी गुरों की साजिश थी ठीक है अरे बही ऐसा ना करें फिर मेरा फेवरिट डिलॉग है खुदा का खौफ करें उस तो सोच लें आप लोग जी बुलें ठीक है सन मैं ये कहना चाहूंगा कि जैसे नाइंटिन सिक्टी फाइफ की वार में हमने देखा कि अमेरिका ने जिस तरीके से पाकिस्तान को स्पोर्ट किया अपने वेपन्स दिया अपनी टेक्नालोजी टेक्नालोजी दी फिर उसके बाद ओर उन टेरर में हमने देखा कि सरे आम डालर भी आए बड़ी बड़ी टदाद मैं टेक्नालोजी बी आई और कहा यह जा रहा था कि इंडिया को इंगेज रखने के लिए यह साब कुछ किया जा रहा है लेकिन अभी कुछ जर्नालिस्ट कुछ एनलिस्ट कुछ आथर्स यह कहते नजर आ रहे हैं कि चाइना को इस किते में अंगेज रखने के लिए मतलब इस एरिया में अंगेज रखने के लिए इंडिया को यूज किया जा रहा है इंडिया कोई बच्चा तो नहीं है अब ये तो वही बात हो गए कि या जो एक माँ होती है वो हमेशा अपने बच्चे की गलती दूसरे बढ़ाती कि मेरा बच्चा तो ठीक है दूसरे इसको भी नुगा लगा है बच्चा चर्सी बढ़ा यह नहीं पीना चाता हो तो वो पि आरेक्ट विपन तो नहीं दिये थे लेकिन हाँ यह विपन आपको मिलेते कम्यूनिजम के फाइट के लिए तो अमेरिका यह सोच रहता देखिए यह बड़ा क्लासिकल एक्जाम्पुल है कंसेंसस एडिडम का जब आप मितरता तो हो रही है पर मीटिंग ऑफ दो माइंड मीटिंग ऑफ देख मैंड नहीं है अमेरिका नहीं है तुम यार कम्यूनिजम किया कर लड़ा हुए आपका दुश्मान इंडिया था वार और उन्हों ने आपको दुखा दिया या आपने उनको दुखा दिया आपके हम आपके साथ वार on terror basically war on जिहाद था चुकि वो अलकाइदा के अगेंस्ट में साल काइदा का एक ही मांग था कि हमें अमेरिकन जो है अपनी सब्सक्राइबिया के सब्सक्राइबिया के पवित्र भूमी पर अमेरिकन बूट्स नहीं चाहिए उनके खिलाफ जिहाद करो तो war on terror विच बैसिकली व आप लड़ने चले गए आप लड़ गए हो अलकाइदा से जो अलकाइदा चाहता है वो सारी चीजें का आपको सॉफ्ट कॉर्णर है आप भी नहीं चाहते थे कि वेस्टर जो है वेस्टर फोर्सेज इस इलाके में अपना पाउं जमाय लेकिन आपने उनको इन्विटेशन में तो अमेरिका आप सोचेतें कि यह अगेंस्ट आतंकवाद है जबकि वो बिसिकली अगेंस्ट जिहाद था आप दोनों में कभी मीटिंग आफ माइंड नहीं था आप एक दूसरे को समझ नहीं रहते तो आपने वहां पर डबल गेम खेल दिया आपने का कि हम वार ऑन टे यह रैप अप कर दूं मैं इसको शोहिब जी मैं यह कहूंगा आप यह दूसरों के उपर कुड़ा ना डाले आप खुद करना चाहते हो और आप जुकी जामने वाला भी उसका भी इंटरेस्ट आप से थोड़ा से टैली कर रहा है पूरा नहीं तो आपके तो हाँ चलो करें और जब वो चीज़ें बैक फायर कर जाती है तो अब सारा कुड़ा मलबा उस पर डाल दे तो यार उसने करवाया या मेरी क्या गलती मैं तो बड़ा भोला आदमी हूँ ठीक है सार आपको नहीं लगता अभी आपने अफगानिस्तान का जैसे जिकर किया आपने बोला और उ इवन उन्होंने कुछ एक्जेंपल्स भी हमारे बार्डर्स पे हमें दी हैं क्या कहेंगे सर यह जो सिचुएशन बंती नजर आ रही है हम आपस में लड़ते नजर आ रहे हैं और सैकिंड नंबर पे अब इंडिया यह वाली गेम से यह जो एरिये की पॉलिटिक्स है इसे निकल के वर्ल्ड पॉलिटिक्स की तरफ जाता नजर आ रहा है अपने इस एरिया वाले रिजिनल पॉलिटिक्स में घीच रखा था क्योंकि आपका वर्ल्ड विव कश्मीर से शुरू होता है कश्मीर पे खत्व है आपको उसके आगे कुछ पता नहीं है थोड़ा सा और अ अब यह अफगानिस्तान से लड़ाई आपका वेस्टन साधिश है किसकी साधिश है तालीबान को लाने वाले आप थे तालीबान जब लड़ाई लड़ा था गनी की इलेक्टेट गवर्मेंट से तब तो आप वो क्या कहते हैं पंजामे लुडियां पाई हुई थी कि चलो अपने मुल्क में डिमॉकरिटिक वो सोसाइटी चाहते हो और लड़ा आप तालीबान के साथ रहते हैं यह वेस्टन ताकत आपके खिलाफ साजिश कर रहते हैं यह आप अपने खिलाफ साजिश कर रहते हैं जब आप डिमॉकरिटिक मूल्य चाहते हो तो जाके बाहर भी त ड्रग्स नहीं चाहते हो तो बाहर किसी ड्रग्स सप्लाइर की मदद मत करो आप ड्रग्स सप्लाइर की मदद कर रहे हो कहरो या ड्रग्स हमारे गर में या रहे है या डबल स्टैंडर्ड के लाइप में कुछ नहीं करते हैं उसका कारण ही है कि आपकी जो शुरुआत है जो मोदी जी को गले लगा रहा है, मोदी जी को अपना highest civilian award दे रहा है, order of nile दे दिया, एजिप्ट ने, order of jayat दे दिया, UAE ने, साओधी अरेबिया ने अपना highest sirman दे दिया, मतलब तुर्की ने दिया, जॉर्डन ने दिया, पेलेस्टाइन ने दिया, सब ने दिया, लेकिन आप का है, जो मुसल्मान हो कह रहा है, जो मोदी का यार है, यानि कि साला आप आप के हिसाब से पाकिस्तान के लिए शेक बिन जायत घदार है, वो एजिप्ट के जो है, LCC, वो घदार, सब घदार है आपके लिए, अब आप किसी दे दोस्टी ने कर पाएंगे, क्योंकि शेक हल जायद दे तो friendship band bandi, Modi का यार है, जो friendship bandi वो यार ही हुआ ना, दोस्त हुआ ना, तो शेक बिंजायद जो है, वो Modi के यार है, आपकी definition कि है, वो Pakistan के गदार है, तो आप तो उनसे लिस्ता तोड़े सबसे बहले जाकर कि हम इसे दोस्ती कर ले कैसे, यह तो Modi के साथ दोस्ती कर रहा है, आप ना दुनिया को, मैंने वो कहा है, जो मैं कर रहा था, यह आपके बीज में double standard है, आप चाहते कुछ है, बोलते कुछ है, आपको बोलने का यह रहता है, जो बोल दो, चुकि आपको आपको नहीं लगता है कि हम तुसरे का दिल दुखा है, तो मेरा हक है, लेकिन हमारा कोई दुना दुखा है, तो आपके जिनना सामने क्या का, टू नेशन तियोरी, हिंदुस्तान का मुसल्मान और हिंदू साथ नहीं रह सकता, दोनों एक हैं, मगर साथ नहीं रह सकते हैं, चलो भाई, टीक है, देश बनाओ, जब देश बन गया, तो वो क्या भाचार दे रहे, आप कोई ना हिंदू रहा ना मुसल्मान रहा, यार फर गाट से खुदा का फिर से खौफ करें, यहीं करना तो फिर यह टू नेशन थियोरी क्यों लेके आए, आपने पाकिसान बनने के पहले टू नेशन थियोरी को खतम कर दिया, कहा कि अपना हिंदू रहेगा ना कोई मुसल्मान रहेगा, स्टेट की नजरों में सब समान रहेगा, तो यहार इंडिया में भी यह चीज हो सकता था, कि तालिबान रड़ाता, आप करें तो वाँ भाई वाँ यह हो गया, इसने तो गुलामी की जंजीरें तोड़ दी, आप चाहते हो डिमाक्रसी हो, डिमाक्रसी के तीन प्रिंस्पल होते हैं, जिसों कहते हैं, रूल आफ लॉड, डिमाक्रसी तब आती है, हर इंसान, बरावर है, दूसरा, औरत औरमत बरावर है, तीस, सारे रिलीजिन बरावर है, freedom of religion, equality of religion, state का कोई religion नी होगा, ये पहला, ये तीसरा condition है, आप क्या हो, ये सब चीजे है, आप क्या believer, non believer बढ़ाबर है आज ही में जा रहे हैं जो एक की मंदिर तोड़ दिया गया और इस्टेट की तरफ से कोई प्रकत नहीं हो रही है और मंदिर किसका तोड़ा हिए लोग सब दे हि Adapt錯 है हिद्व का मंदिर दोड़ा अरे मुर्खोव मेरे बाप दादा यूपी से जाके थोड़े बनाय थे वहां से, तुम्हारे बाप दादा ने बनाय था उसको, हो कोई हमारे यूपी बियार के या तमिल नाडू से गए हुए लोग ते, वो पंजाब के लोकल लोग से, लाला गंगा राम, जो है सरगंगा राम, जिसने की तुद तोड़ी है तुमने, हमारी का तुद तोड़े तोड़ी है, बिल्कुल, घुलाव पे भी हॉस्पिटल भी है, और भी इस तरह के हॉस्पिटल मुझूद है, और ये जो मंदिर को लेके खबर आई भी, मैं स्पेशल लाहोर से, इदर कराची में कवर करने के लिए है कोशिश करूँगा, वो हकीकत को ना सिर्फ सामने लाया जाए, बलके मैं ये कोशिश करूँगा, कि ये जो सारा इशू है, इसे सौल्व किया जाए, ठ्रोड प्रॉपर चैनल, और जो हमारे अदारे हैं, हमारी गोवर्मिंट है, उन्हें आलरेडी हम अपने साथ इंगेज करने की कोशिश कर रहे हैं, यहां के पॉलिटिशन्स के साथ हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं, कि इनको हम बताएं के बाई ये कोई हिंदू मुस्लिम का चक्कर नहीं है, यहां पे इशू है पाकिस्तान का, ये प्रापर्टी पाकिस्तान की है, और हमें इसकी इफादत कर की जुरूरत है और हम यह कोशिश कर रहे हैं आने वाले टाइम में बहुत अच्छी उमीद है मुझे कि कुछ हम कुछ ना कुछ बहुतर जरूर कर पाएंगे तर आपने बोला कि तालिबान पाकिस्तान ने त्यार किये पाकिस्तान पेक्षिए आपने जो बोला मैं आपको चलते हो जैस ghee सजोधिय sharbaj यहां पर एलेक्षं नी होता है यह cambio ओड मुझे का मतब द्यूधिया विल आफ पीपल कर दिया आपने रूट क bissिकलिया है लेकिं सबके सबको मुसल्मान बना लिए और कैसा मुसल्मान बना लिए अरबी मुसल्मान नहीं बना नहीं wyp अर्भी का मुसल्मान तो साओधी अरविया में युए ही में जाके देखे वो तो हिंदू टेंपल खुल रहा है आपने सब को सिखा दिया है कि मुसल्मान होने का सिर्फ एक मतलब है हिंदू की सारी आइडेंटिटी बरबाद पर तो यानि अपनी आइडेंटिटी बरबाद सब जगा उर्दू में लिख दो सिंदी घटा दो पश्टो अटा दो पंजाबी अटा दो यह हम इसे हम जो है मुसल्मान बन जाएंगे बही कौन सा भगवान होगा यह लोगों की तबाह हो बरबाद लेंग्विज करने से आएगा कल्चर करने से आजाएगा या उतिहवार जो है वो दारू नहीं पी जाएगी नंबर टू उन्होंने कहा कि बही काबाए मुनवरा मुनवरा में बुत नहीं होंगे इसके लावा टौफिट मुहम्मद सल्ट अल्लाहे वाले वसल्लम दोनों तीनों चारों काइनात के मालिक जो है उन्होंने क्या चेंज़स किये भी आपके रिलिजन में वहां से आ गया तो आपने सारी जाके आज आप टेस्क कर लिजेगा यह जो पौर्क नहीं खाना सुछर को गंदा जानवर प्रौफिट मुहम्मद के पहले यहूद ही नहीं खाते थे वह आप भी नहीं खाते उन्होंने सारे कल्चर को प्रिजर्व करें पौफिट मुहम्मद सल् cy En Judy यहां बैक सोड मेरे माindi में भी आया आपने बोला कि जो अरब के मुस्लिम है उनका जो माriet सैत है उनका जो कंसेप्ट है यहाँ के मुस्लिम से बहुत डिफ्रेंट है लेकिन यहां अगर पाकिस्तान की बात करें और साथ ही इंडिया की बा बजबका मुसलमान इंदुस्टान के मुसलम को जैसे की पाकिस्तान सल्भम मैं कि आखरी नमी प्रौफिट मुहमेत जैसे अनग पुटपैंगा यहूदण आ रिपके बाद चीट की और मुसा से का चीट मुसा कहें दा। नाम नम यहूद जो की इस्राहिल वा ता इसराहिल के आगे उसकी वो सिर्फ यहूदियों को गाड़ था इनिवे उसमें टेन कमान्मेंट में से एक आया कि तुम तुम इसमें एक लाइन जोड़ी जैसे है जो आप कहते है लाह इलाह इलिलाह यहूदी लाइन है यहूदियों ने इन कमान्मेंट में कहा कि कोई गौड नहीं है और सिर्फ एक गौड है उसमें प्रॉफेट मॉहमद ने एक चीज़ जोड़ी ला इलाह इलिलला मुहममद अब पॉइंट यह है कि आप जो साओधी अरेबिया में उनकी जो स्ट्रगल हो रही थी वो सिर्फ दो ही लोगों को जानते थे या तो यहूद को या तो नसारा को वो हिंदुओं से उनका कोई लेना ही देना नहीं था इसलिए आप पो पुरान में जगा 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 यहूद यह रहता है कि हमें नौलिज होता नहीं मैं अपनी अगर बात करता हूं मेरे तरह के बहुत से ऐसे लोग हैं हमें नौलिज होता नहीं हम अपनी मर्दी का जो हमारे फाइदे का इसलाम होता है हम उसको इंप्लिमेंट करने की कोशिश करते हैं और जहां पे हमें अपना नु इश्यू है रशिया का इश्यू है इसका फ्यूचर क्या है और सेकेंड नंबर पे क्या आपको लगता है कि जो वेस्ट है वो यूक्रेइन को प्रापर ओपनी स्पोर्ट करेंगा आने वाले टाइम में वेस्ट में फटीग है उनको भी तो कौन सी उन्होंने सुझा कि वो अपना वेपन दे देंगे अच्छा कई लोग यह भी चल रही है कि वेस्ट ने यूक्रेइन को अपने वेपन दे करके यह वेपन की टेस्टिंग शुरू कर दी है कि जो हम नए विपन बराने वाले यह यूक्रेणों को भेजो देखो इसका रिजल्ट वही आएगा कि नही आत में हम रशिया का टोटी डवा देंगे तो उनका उयल गैस नहीं लेंगे जैसे जर्मनी ने तो फिर उनको पैसा नहीं मिलेगा उनकी अकल ठिकाने नहीं आ जाएगी और अगर जब पैसा नहीं होगा तो यूद नहीं लड़ पाएंगे उनको क्या पता था कि चाइना औ और इंडिया खड़े हो गए चाइना और इंडिया ने उनसे जादा उनको बिजनेस दे दी तो यूएस्ट को ये समझ में आ गया कि दुनिया उनके इसाप से नहीं चलती है तो वेस्ट के उल्टा हुआ ये कि जब उन्होंने ये गैस बंद की उनके इंफ्लेंशर हो गया वो रशेौ से तो सस्ते में ते वी झाष एigator अपने आपको गरम रखने के लिए अपनी इंडिया सब्सक्रा उपर और वाली बात बेढए है कि पाधिस्तानी है अपना आ अवारे नवों कि बैड़ है